हेलो दोस्तों, HIndiLookup में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पेट से जुड़ी समस्या किसी को भी परेशानी में डाल सकती है, खासकर गैस से जुड़ी हुई पेट की समस्या हो। pet me bloating की समस्या कई कारणों से हो सकती है, जैसे कि इंडाइजेशन यानी अपच से, बाहर का खाना खाने से या फिर ज़रूरत से ज़्यादा भोजन करने से, पेट में कब्ज की समस्या होने से या अन्य कारण से पेट में bloating हो सकती है। bloating की समस्या को सामान्य भाषा में पेट फूलना या पेट के ऊपरी भाग में भारीपन की समस्या होना या पेट के ऊपरी भाग में गैस का गोला बन जाना आदि नामों से जाना जाता है। लेकिन जब आपको bloating की समस्या होती है यानी कि पेट फूलने की प्रॉब्लम होती है तो आपको बहुत ही ज़्यादा पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द की समस्या रहती है। साथ ही चाहकर भी पेट में गैस की समस्या से छुटकारा नहीं पा पाते। तो आज हम उन लोगों के लिए, उन भाई बहनों के लिए घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं जो कि पेट में bloating की समस्या से परेशान रहते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, इस बात की हम आपको जानकारी आज देने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत में हम आपको यही कहेंगे कि जितना आप स्वस्थ खाओगे उतना स्वस्थ आपका पाचन तंत्र रहेगा और आपको bloating या दूसरी पेट से जुड़ी समस्या नहीं हो पाएगी। दूसरा, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि रोज़ाना कम से कम आधा घंटा तेज़ तेज़ चलना या जॉगिंग करने की आदत डालिए। इससे आपके शरीर की और पेट की सेहत सही रहेगी, जिसके कारण आपको bloating की समस्या नहीं हो पाएगी। तीसरा पॉइंट हम ये बोलना चाहेंगे आपको कि जब भी खाएं कम खाएं, सीमित मात्रा में खाएं, चाहे दो तीन घंटे के बाद दोबारा खा लें, लेकिन एक बार में कम भोजन करने की आदत डालें। चौथा पॉइंट ये है कि भरपूर मात्रा में फल सब्जियों का, फ्रूट जूस का, वेजिटेबल जूस का या सलाद का सेवन करें ताकि आपके शरीर के अंदर पेट की सेहत ठीक रह सके, स्वस्थ रह सके। दोस्तों, जिस किसी को भी bloating की शिकायत हो उसे भोजन करने के बाद एक छोटा टुकड़ा गुड़ और एक चम्मच सौंफ का अच्छी तरह से चबाकर खाना चाहिए। ऐसा प्रत्येक भोजन के बाद जब आप करेंगे तब आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आपकी bloating की समस्या ख़त्म हो जाएगी। पेट में कब्ज की समस्या है जो कि गैस को बाहर नहीं निकलने दे रही, वह भी दूर हो जाएगी। आपके पेट के अंदर एंजाइम्स सक्रिय हो जाएंगे और आपका पाचन भी अच्छा होने लगेगा। दोस्तों, अजवाइन के पानी के बारे में आपने सुना होगा। अजवाइन का पानी पीने से bloating की समस्या यानी कि पेट फूलना या पेट में भारीपन, पेट में गैस जमा हो जाना ऊपरी भाग में, पेट में दर्द मरोड़ की समस्या, सभी समस्याओं का अंत हो जाता है यदि अजवाइन का पानी आप पीते हैं। यही कारण है कि छोटे बच्चों को भी पेट दर्द में अजवाइन का पानी दिया जाता है। तो यदि bloating की समस्या है तो अजवाइन का पानी बनाइए। उसके लिए आपको एक चम्मच अजवाइन का लेना है, एक चुटकी काला नमक, थोड़ा सा हींग डाल लेंगे तो आपको और भी फ़ायदा होगा। इसके बाद आपको दो गिलास पानी स्टोव पर रखना है उबलने के लिए। उसमें एक चम्मच अजवाइन डालना है, थोड़ा सा काला नमक, एक चुटकी हींग और इतना उबालना है कि जब तक पानी की मात्रा आधी ना रह जाए। इसके बाद इस पानी को छान करके इसमें आधा नींबू का रस मिला लेना है और इस मिश्रण को आपको पीना है। यदि आप बार बार पेट फूलने या पेट के भारीपन से परेशान हैं तो यह मिश्रण आपको भोजन करने से एक घंटा पहले पीना है, या जब भी आपके पेट में दर्द हो, bloating की समस्या हो, तब भी आप इस मिश्रण का सेवन कर सकते हैं, यानी कि अजवाइन के पानी का। pet me bloating को रोकने का या दूर करने का दूसरा नुस्खा ये होता है कि आपको जीरा लेना है जो कि पिसा हुआ और भुना हुआ हो। इसके बाद आपको काला नमक लेना है, हींग का पाउडर लेना है और आधा नींबू लेना है। सबसे पहले आपको दो गिलास पानी लेना है और उसे उबलने के लिए रख देना है। इसके बाद इस पानी के अंदर आधा चम्मच पिसा और भुना हुआ जीरा पाउडर डालना है, फिर थोड़ा सा काला नमक और अंत में एक चुटकी हींग डालना है। इसके बाद आपको पानी को इतना उबालना है कि जब तक पानी की मात्रा आधी ना रह जाए। अब इस पानी को छान करके इसमें आधा नींबू का रस मिला लेना है और इसे पी लेना है। जिन लोगों को पेट के ऊपरी भाग में फूलने की समस्या या भारीपन की समस्या या गैस इकट्ठा होने की समस्या रहती है, उन्हें जीरे का बना हुआ यह उपाय भोजन करने से एक घंटा पहले पीने की सलाह दी जाती है। वैसे bloating के केस में आप कभी भी इस पानी का सेवन अपनी इच्छा अनुसार या आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। दोस्तों, त्रिफला चूर्ण या त्रिफला पाउडर आपको काफ़ी मदद कर सकता है यदि आपके bloating की समस्या रहती है। त्रिफला चूर्ण का सेवन आप रोज़ाना रात को सोने से पहले कर सकते हैं। यह चूर्ण आपको पेट में कब्ज की समस्या से और pet me bloating यानी कि पेट फूलना की समस्या से छुटकारा दिलवाने में मदद करता है। इसी प्रकार रोज़ाना रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीना भी bloating को रोकने का एक अच्छा उपाय माना जाता है। भोजन के साथ दही का सेवन करने से भी bloating की समस्या में आराम आता है, क्योंकि दही का सेवन करने से आपका पाचन मजबूत बनता है और आपको bloating की समस्या की होने की संभावना नहीं रह पाती। दोस्तों, हींग के अंदर गैस को बनने से रोकने वाले गुण पाए जाते हैं, तो इसलिए यदि आप रोज़ाना सुबह एक कप गर्म पानी के अंदर एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर मिलाकर पीते हैं तो ऐसा करने से भी आपके पेट में गैस का निर्माण बंद हो जाता है और आपको bloating की समस्या होने की संभावना नहीं रहती। कुल मिलाकर आपको स्वस्थ खाना है और रोज़ाना एक्सरसाइज करना है, कम मात्रा में खाना है और अपने शरीर की ज़रूरत के हिसाब से खाना है। और यदि फिर भी आराम ना आए तो घरेलू नुस्खों का आपको इस्तेमाल करना है। यदि घरेलू नुस्खे या bloating को रोकने के उपाय आपके लिए काम नहीं कर रहे तो ऐसे में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए और सही दवा लेनी चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।